बसंत पंचमी का दिन, महाराज सरस्वती का दिन, जिस दिन जो बच्चा पढ़ने में कमजोर होता है, उसके हाथ से बसंत पंचमी के दिन सरसो के 31 फूल शंकर जी को चड़ा दिया जाते हैं, तो बच्चा पढ़ने में अबल निकल जाता है। उसके बच्चे को कभी नहीं के सकते कि पढ़ने बेट, वो खुद बेट हैगा। एवलाज बसंत पंचमी का दिन, एक ही दिन, एक ही दिन चड़ता है। और बाकी के सरसो के फूल आपको मालूम है कि रोग मुक्ती के लिए तो होते ही हैं, ये तो आपको पहले भी बर्णन किया है। कि जब कोई एकदम रोग आजाए और डाप्टर एकदम बोल दे कि ये रोग भारी आगया है और इसकी जाचे जाएंगी और फिर ये कुछ भी हो सकता है। तो क्या करा जाता था कि एक स्वाट सर्सो के फूल लाकर तुरन संकर भवान को चड़ाया जाते थे महारत। तो चड़ाने के बाद में रिपोर्ट अच्छी आती है। नियम है। टेका कोई ठेकेदारी करते ना। जो खेकाबरते हैं। की मेरा ये काम ओना चाहिए, दे मर्टी करता चाहिए, मेरे मलती बनना चाहिए यंडığे काम थधना काम फंटी होना चाहिका। सबके षात एर सस्वाट सड्सो के फूल देख। संकर जी का उधूतेश्वर महादेओ का नाम लिगो और छोड़ दो शिव जी के उपर एक एक करकर चड़ा दो वो ठेका तुमें ही मिलेगा वो काम तुमारे पास ही आएगा बस किवला उधूतेश्वर महादेओ अर्थात ये जो क्रम है ये वो क्रम तो एक्सवाट सरसो के फूलका आप कभी भी कर सकते है पर जो ये बच्चों के लिए किया जाता है वो किवल बसंत बंच्मी के दिन ही होता महाराज आज जी के सरसुती जी का एक नाम शारदा है कह नाम है जम के बोली ही ज़रा शारदा यह शार्दा नाम कहां से पढ़ गया सरस्वती मता को शार्दा नाम किसने दिया था भई नाम करण होता है तो हमारे यह तो हाज भी निया में मारज यह बुआ कोई नाम बताती है मामा जी कोई नाम बताते है और दादा जी कुछ बोलते हैं कोई बोलेगा टिको, कोई बोलेगा पिको कोई बोलेगा कुछ सबके नाम अपने पने रहते हैं कोई प्रेम से क्या बोलता है तो सरस्वती का शारदा नाम किसने प्रदान किया था माता स्वर्षती को शार्दा संबोधन किस समय पर प्रदान किया गया था जिस समय पर संकर और पार्वती ब्रह्मन पर निकल रहे थे और भगवान ब्रह्मदेव स्वर्षती को ढूंड रहे थे और माता स्वर्षती को ढूंड दे हुए ब्रह्मा जो भागवान शंकर की शाक्षी में पहुचे हैं जैसे एक इस्त्री जो पतिवता धर्म का पालन करने वाली है एक नारी पतिवता धर्म का पालन करने वाली होती है पती को प्रमिश्वर मानने वाली होती है पती के चरणों का रस्तत्व गरण करने वाली होती है तो वो परपुरुष का इस्मन नहीं करती उसी तरह एक पती जो अपनी अरधांगनी के साथ में रहे और अरधांगनी के साथ चले तो परनारी का इस्त्मन नहीं होना चाहिए तो एक काम करो पारवती तुम उस सरस्थी को बुलाना प्रारम करो अब पारवती जी ने कहा सरस्थी तो मेरी बेहन जैसी है सरस्थी तो मेरी सक्खी जैसी है अब मैं उसको अगर भुलाऊं आवाज दूँ अच्छा नहीं लगेगा तो माता पारवती जब धूनते रूनते धूनते धूनते संकर वगवान के साथ मैं ब्रह्मन करती करती पहुची तो क्या देखती है माता पारवती कि एक सरोवर के पास में माता सरस्ती बेट कर सरोवर में अपना मुखागरविंद देख रही थी स्वेत वस्तर था मेरा मा का और बड़ी सुंदर गले में माला पहन रखी थी माता सरस्ती ने और एक सरोवर में माता सरस्ती अपने मुख को जम निहार रही है उस दरपण के भाव में अपने प्रतिविंब को देख रही हैं तब उस समय पर माता पारवती ने कहा शारदा सरसती को लगा कि मेरा संबोधन ये किस ने कहा पलट कर देखा सरसती नहीं का पार्वती तुम हाँ मैंने तेरा जो दर्पन में प्रतिविंब देखा है तेरा सुरूप देखा पर तु इतनी सुन्दर है इतनी सुन्दर है पर तेरा जल में जो सुरूप देखाना वो नीला दिखाई दिया थोड़ा सा शाम दिखाई दिया इसलिए मैंने तुझे शार्दा कह दिया आज भी हमारे मद्य प्रदेश के कटनी और सतना के बीच में महीयर में आज भी शार्दभवानी विराजमानी मादाज धार जिले में जाएंगे तो बाग छेत्र में माँ बाग शार्दा आज भी विराजमानी कहां सरसती जी पूची पारवती तुमने मेरे को शार्दा क्यों कहां क्योंकि तेरा जो प्रतिविंब था वो शाम नजर आ रहा था मुझे उस प्रतिविंब को देखकर मैंने तुझे शार्दा का संबोधन दिया तुम्हें ब्रह्मा जी बुला रहें सरसती ने कहा पारवती मिया दिदी आपने मुझे जो नाम दिया है जगत के लोग संसार के लोग मुझे इस नाम से जब पुकारेंगे तो ये शार्दा ये स्वर्सती स्वयम उसके कंठ पर उसके मस्तीशक पर सदा विराजमान रहेगी ये शार्दा बनकर इसलिए हमारे इसकुलों में हमारे काब्य ग्रंथों में हमारे जो कवी गण रातरी को जो काब्य पाट करते हैं कवीता का स्मर्ण करते हैं वो स्वर्सती की बंदना नहीं करते हैं कवी आप से कोई पूछ ले कि शार्दा नाम पारवत सरसती का कप पड़ा तो आप बता सकते हैं ऑर डूंदने के लिए जमने के लिए ब्रम्ते करने पर बगवान शिव के सान्थ ब्रमन करती नाम कोई सहरज नहीं होता कorable देखता होगा गादा जीन अगर किसी का नाम कुछ रखा है तो शार्दा का संबोधन कोई सहज नहीं है, माता स्वर्सती का एक नाम शार्दा हुआ, इसलिए संबोधन में स्वर्सती कम शार्दे माजादा बोला जाते, आप कब्दपाट कर लो, नाम जाप कर लो, इस्मर्ण कर लो